नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी को एक नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आपका WhatsApp पर कोई भी अननोन नंबर से परेशान करता है या फिर मैसेज करता है तो आप उसे किस तरीके से ब्लॉक करें, ये आज के वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। किसी को भी ब्लॉक करने के लिए सबसे पहले आपका WhatsApp को ओपन कर लेना है। WhatsApp ओपन करने के बाद आप किसको ब्लॉक करना चाहते हो उसके चैट के ऊपर क्लिक कीजिए। उसके चैट को ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए राइट में ऊपर की साइड मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को ले रहा हूँ। यहाँ पर देखिए थ्री डॉट्स है ना, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए दूसरे नंबर पर ब्लॉक, चाहे तो आप रिपोर्ट भी कर सकते हो। रिपोर्ट यानी कि कोई भी आपको फ्रॉड या फिर फॉल्स इन्फॉर्मेशन भेज रहा है तो आप उसे रिपोर्ट कर सकते हो। रिपोर्ट करके ब्लॉक कीजिए। अगर आप अपने दोस्त को ब्लॉक करना चाहते हो तो यहाँ पर दूसरे नंबर पर देखिए ब्लॉक का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पर देखिए आप रीज़न फॉर ब्लॉकिंग चाहे तो आप चूज़ कर सकते हो किस कारण से आप उसे ब्लॉक कर रहे हो, क्योंकि WhatsApp उसे एक बार देखेगा, चेक करेगा कि वो अकाउंट एक सेफ़ है या फिर कोई फ्रॉड है। यहाँ पर देखिए बहुत सारे ऑप्शन है, reason for blocking, offensive message या फिर आप अदर चूज़ करके यहाँ पर देखिए ब्लॉक कीजिए। यहाँ पर नीचे ब्लॉक का एक ऑप्शन दिया हुआ ना, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। ब्लॉक करने के बाद यहाँ पर देखिए State Bank of India won't be able to message और कॉल you any more, मतलब आपके दोस्त आपको मैसेज भी नहीं कर सकते हैं, कॉल भी नहीं कर सकते हैं। उम्मीद है आप इस वीडियो में किस तरीके से अपने दोस्त को या फिर कोई भी WhatsApp चैट को किस तरीके से ब्लॉक करें ये आपने सीख लिया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में, बाय बाय।